हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fan पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Super Commando Dhruv की कॉमिक्स वेबसाइट का दूसरा भाग। सचमुच काफ़ी मजबूत है। अब मैं श्वेता को ढूंढने बाद में जाऊंगा, क्योंकि मुझे इतना पता चल गया है कि वह सुरक्षित है। अब मैं पहले ये जानूंगा कि तुम आखिर हो कौन और तुम्हारी ये हालत कैसे हो गई। अगली बार जब तू आईने में अपनी शक्ल देखेगा तो यही सवाल तू अपने आप से पूछ रहा होगा। हा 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 हा। अरे अब मेरे मुंह से आग निकल रही है, एक और नई शक्ति। ओह, पर यह शक्ति एक मुसीबत का रूप लेने वाली थी। रेडियो एक्टिविटी सिग्नल, इस आग में रेडिएशन है, यानी ये जो भी है इसके स्पाइडर बनने का संबंध रेडियो एक्टिविटी से है। और ये बहुत खतरनाक बात है। ये स्पाइडर तो एक चलता फिरता न्यूक्लियर रिएक्टर है। मुझे इसको जल्दी से जल्दी काबू में करना होगा। अब तू बच नहीं सकता ध्रुव। मैं समझ गया कि यह कौन है। ये मुझे जानता है, श्वेता को जानता है और ये सुपर हीरो बनना चाहता है। ये तीनों तथ्य तो एक ही आदमी पर फिट बैठते हैं, डीन पर। तुम तुमने अपने जाल का हाल तो देख लिया है स्पाइडर, अब ध्रुव के जाल का कमाल देख। आ, इनको मैं आग से गला डालूंगा। ये नाइलोस्टीन के तारों का जाल है स्पाइडर। इसका एक तार एक कार तक को हवा में उठा सकता है। जरूर गला देना, पर इनको गलाने के प्रयास में कहीं खुद जल मत जाना। आ, लो अब तो पुलिस ने भी अपना जाल फैला दिया है। स्पाइडर बुरी तरह से फंस चुका था और अब कोई चमत्कार ही उसको बचा सकता था। ये शोर कैसा है? ये तो पास की बदनाम बस्ती के निवासी हैं। इनमें से कई हिस्ट्री शीटर है। स्पाइडर हमारा रक्षक है, हमारा सुपर हीरो। हमारे रहते उसका बाल भी बांका नहीं हो सकता। स्पाइडर तुम भाग जाओ, इनको हम रोकते हैं। तुम हमारे एकमात्र सुपर हीरो हो, तुम्हारे लिए हम अपनी जान भी दे सकते हैं। तुम भाग जाओ, इन पुलिस वालों को हम रोकते हैं। स्पाइडर भाग रहा है, रोको इसे। मैं रोकता हूं इसको। नहीं, उफ, भाग गया स्पाइडर। Arrest them all. आप इनको अरेस्ट कीजिए, पर मुझे सिर्फ इतनी जानकारी दे दीजिए कि स्पाइडर को यहाँ से पहले और कहाँ कहाँ पर देखा गया है। तीन जगह, मिड टाउन हॉल के पास कॉफ़ी कैफ़े और हडसन लेन। कॉफ़ी कैफ़े में इसने एक स्पेशल नारकोटिक एजेंट पर हमला किया और हडसन लेन में जुजुत्सु चैंपियन पर। मिड टाउन में हमको एक महिला और एक स्टूडेंट रोनिन की बेहोश बॉडीज जाल से झूलती मिली थी। Thanks superintendent.
मुझे पहली जगह यानी मिड टाउन हॉल से ही श्वेता को ढूँढने की शुरुआत करनी होगी, क्योंकि स्पाइडर की बातों से मुझे ऐसा लगता है कि श्वेता ने उसको शुरू में ही रोकने की कोशिश की होगी। बस मुझे वहाँ जाने का रास्ता पूछना होगा। Mid town hall, that way. Hey man, saving gas. Shweta जाल की कैद से आज़ाद होने की जी तोड़ कोशिश कर रही थी। उफ, ये जाल क्या च्युइंगम से बना है, जितना खींचो उतना ही चिपकता जाता है। अब तो एक ही रास्ता है, जाल को काटना पड़ेगा, और काटने के लिए यहाँ पर एक ही चीज़ है। जाल कट रहा है। अब मैं निपटूँगी उस डीन के बच्चे से। पहले उसने मुझे पुलिस के चक्कर में फंसाया और अब चिपचिपे जाल में। दिस इज़ टू मच. मुझे भी डीन पर ही शक हुआ था। भैया तुम कहाँ से आ गए? तेरा फ़ोन आते ही मैं भाग आया, पर डीन ने ऐसा क्या किया कि वह स्पाइडर बन गया? श्वेता ध्रुव को पूरी कहानी सुनाती चली गई। ओहो, ध्रुव यहाँ पर मुझसे पहले पहुँच चुका है। अभी इससे दोबारा टकराना ठीक नहीं है। पहली रात के लिए इतना काफ़ी है। स्पाइडर को पूरा कैम्ब्रिज जान चुका है। अब दुनिया को मेरे बारे में जानने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी। लेकिन उससे पहले मुझे अपने असली रूप में आना पड़ेगा। दुनिया को ये कभी पता नहीं चलना चाहिए कि स्पाइडर कौन है। हर सुपर हीरो की एक सीक्रेट आइडेंटिटी भी तो होती है ना। ये तू क्या कह रही है? बिल्कुल सही भैया, रेडियम बॉक्स तो था, पर डीन वहाँ से गायब था। फिर जब मैं वापस आ रही थी तो पीछे से मुझे रोनिन ने धक्का मारा। बहुत घबराया हुआ सा था वो। उसने कहा कि डीन स्पाइडर बन गया है और उसने फिट्स को इसलिए मारकर खा लिया क्योंकि वह उसकी बुलिंग करता था। और फिर रोनिन जब भागा तो वोट फिट्स को स्पाइडर ने खा लिया? हाँ भैया, रोनिन ने यही बताया। और फिर जब, अब मेरी सुन, लियोन में ताऊजी की शादी थी। ताऊजी की शादी? पर दादाजी की तबीयत, वे ठीक हैं, उन्होंने बहाना बनाया था। पर जानती है ताऊजी ने किससे शादी की है? किससे? फिट्स की माँ से। और इस शादी का मुख्य कारण था फिट्स, क्योंकि ताऊजी फिट्स से बहुत प्यार करते हैं। ओह माय गॉड, न जाने ताऊजी पर यह खबर सुनकर क्या बीतेगी। वे यहाँ पर आने वाले हैं। उनको सदमा तो ज़रूर लगेगा, लेकिन उनका सदमा कम करने का एक उपाय है मेरे पास। वह क्या? फिट्स के कातिल की गिरफ्तारी। उनके आने से पहले हमें डीन को पकड़ना होगा। वह मिलेगा कहाँ? शायद अपने रूम पर। मैंने उसका रूम देख रखा है।
गड़ब, कौन कौन है? Shweta, Dhruv what a pleasure sorry मैंने कॉल बेल मतलब दरवाज़ा टूटने की आवाज़ नहीं सुनी। मेरी नींद बड़ी पक्की है। कॉफ़ी बनाऊँ? कल रात तुम कहाँ थे? बेड पर सो रहा था और एक मकड़ी तुमको सोते समय काट कर भाग गई। ये मकड़ी के डंक का निशान ही है ना? है तो, पर अरे मैं रूम पर कैसे आया? ये तो तुम हमको बताओगे, बनने की कोशिश मत करना। तुम्हारे पड़ोसियों से हमको पता चल चुका है कि रात को दो बजे तक तुम्हारा रूम लॉक था। हाँ ठीक है, क्योंकि मैं तो हाँ बोलो, कहाँ थे तुम और क्या कर रहे थे? ये ये मैं तुमको नहीं बता सकता। वैसे भी अब मैं और सवाल जवाब के मूड में नहीं हूँ। मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मैं एक ऐसी जगह पर तुमको ले जाऊँगा जहाँ जाकर तुम्हारी तबीयत एकदम ठीक हो जाएगी। हॉस्पिटल? नहीं, पुलिस स्टेशन। हा हा हा, ये मरियल स्पाइडर है, हंसाओ मत यार। ही ही ही। हँसी रोकिए और मेरी बात ध्यान से सुनिए। अगर आप इसका ब्लड टेस्ट कराएँगे तो मुझे पूरा यकीन है कि उसमें आपको मकड़ी का सीरम भी मिलेगा और रेडियो एक्टिविटी भी। हो सकता है कि ध्रुव सही कह रहा हो सर। मैं अभी अभी इसका कम रूम चेक करके आया हूँ। इसका रूम तो सुपर हीरोज का गोदाम बना हुआ है और स्पाइडर भी अपने आप को सुपर हीरो कहता है। ठीक है ठीक है, पर इसकी ब्लड टेस्ट रिपोर्ट तो कम से कम आधे घंटे में आएगी। तब तक ये क्या यहीं पर बैठकर मेरा समय ख़राब करेगा? तब तक मैं इसको लॉकअप में डाल दूंगा। कहीं रिपोर्ट पॉजिटिव आई और तब तक ये भाग गया तो? तुम्हारा दिमाग चल गया है रॉबर्ट, रिटायरमेंट ले ले। पर और कोई जगह भी तो खाली नहीं है, ले जाओ इसे लॉकअप में। बस एक बात क्लियर करते जाओ मिस्टर ध्रुव, अगर ये स्पाइडर है तो ये ठीक कैसे हुआ? इसका स्पाइडर वाला रूप कहाँ गया? बात सोचने लायक है श्वेता, अगर डीन ही स्पाइडर है तो ये ठीक कैसे हो गया? क्या इसके अंदर जब चाहे स्पाइडर और जब चाहे सामान्य बन सकने की क्षमता भी है? हो सकता है डीन माइक्रोबायोलॉजी का एक्सपर्ट है, उसने ज़रूर कोई ऐसी एंटीडोट। ये आवाज़ कैसी थी? घड़ाम। लॉकअप में कुछ गिरा है। डीन के लॉकअप से धूल का गुब्बार उठ रहा है। ओ माय गॉड, अब कौन रिटायरमेंट लेगा सर? मैं, वरना वैसे भी अब अपनी नौकरी तो जाने ही वाली है। हमको और सावधान रहना चाहिए श्वेता। अब ये कैसी आवाज़ है? पी पी। ओह माय गॉड, ये तो डेंजर लेवल का रेड मार्क सिग्नल है। मतलब यानी यहाँ पर रेडियो एक्टिविटी की मात्रा खतरनाक स्तर से ऊपर है और ये रेडिएशन स्पाइडर से आ रहे हैं। स्पाइडर से मेरी पहली मुलाकात के वक्त इस रेडिएशन का स्तर काफ़ी कम था, अब ये बढ़ता जा रहा है। डीन रेडियो एक्टिव मकड़ी के काटने से स्पाइडर बना है, पर स्तर बढ़ने का क्या मतलब हो सकता है?
डीन के अंदर एक रिएक्शन चल रहा है श्वेता। डीन एक चलता फिरता एटम बम बन रहा है और ये बम कब और कहाँ फटेगा ये कोई नहीं जानता। पूरे शहर की नाकाबंदी कर दो, स्पेशल टास्क फोर्सेस बनाओ। हमें किसी भी हालत में इस बम को मतलब स्पाइडर को पकड़ना है। सर, ब्लड रिपोर्ट आ गई है। ब्लड में स्पाइडर सीरम भी है और मामूली सी रेडियो एक्टिविटी भी। जब मक्खी उड़ गई तो ये उसे मारने आया है। मक्खी नहीं सर, स्पाइडर। स्पाइडर के हमले में जख्मी हुए सभी लोग बच गए हैं। सर, सिर्फ रोनिन नाम का लड़का अभी तक कोमा में है। रोनिन बच गया है, ये खबर स्पाइडर तक भी ज़रूर पहुंचेगी और वह अपना अधूरा काम पूरा करने वहाँ पर ज़रूर आएगा। मुझे रोनिन के पास जाकर स्पाइडर का इंतज़ार करना होगा और मुझे क्लास अटेंड करने जाना होगा। पर मैं क्लास अटेंड कैसे करूँगी? नींद के मारे आंखें बंद हुई जा रही है, पर जाना तो पड़ेगा ही। गामा फाइंडर गैजेट भी तो आज ही वापस करना है। श्वेता यह बिल्कुल नहीं चाहती थी कि प्रोफेसरों पर उसका खराब इंप्रेशन पड़े, इसलिए वह टाइम पर पहुंच गई। Thank God. फटाफट ये गामा फाइंडर वापस करूं और लेक्चर में जाकर सो जाऊं। Morning sir and good night. P P P. अब तो अलार्म की तरह क्यों बजने लगा? मैंने सोने का नाम लिया और T T T T T T. Oh God, ये तो रेडिएशन के सिग्नल है। पर यहाँ पर रेडिएशन और इनकी डायरेक्शन माइक्रोबायोलॉजी लैब की तरफ से आ रही है। ओह, क्या हुआ? जीसस, यहाँ पर तोड़फोड़ किसने मचाई है? मैंने देखा नहीं, जब मैं आई तो सामान ऐसे ही टूटा फूटा पड़ा था। अब मैं अगर इनको बताऊं कि मैंने शायद स्पाइडर जैसी परछाई देखी थी तो ये मेरा विश्वास नहीं करेंगे। शायद मैंने ही गलत देखा हो। ये स्पाइडर तो मेरे दिमाग पर हावी हो रहा है। वैसे भी नींद के मारे मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है। पर अगर डीन यहाँ पर आया था तो क्यों आया था? और यहाँ के बाद वह कहाँ गया होगा? रोनिन के कमरे में कोई है और पहरेदार भी बेहोश है, यानी मुझसे पहले यहाँ पर स्पाइडर पहुँच चुका है। हैं? ताऊ जी, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? ध्रुव, अच्छा हुआ कि तुम यहीं आ गए। फिट्स का कहीं पता नहीं चल रहा है। उसके दोस्त रोनिन के बारे में हॉस्टल से पता चला कि उस पर स्पाइडर ने हमला किया है और वह कोमा में है। फिर मैं यहाँ चला आया। तुमको फिट्स के बारे में कुछ पता चला? वो ताऊ जी, पता तो चला है, पर क्या पता चला है ध्रुव? सस्पेंस मत बनाओ, बोलो, जो भी सच है बोलो। वो ताऊ जी, खबर पक्की तो नहीं है, लेकिन रोनिन ने बेहोश होने से पहले श्वेता को बताया था कि कि क्या बताया था?
कि स्पाइडर ने फिट्स को खा लिया है। खा लिया है? खा लिया है? ओह माय गॉड, ये ये नहीं हो सकता। हो सकता है कि रोनिन को धोखा हुआ हो। हमें रोनिन के होश में आने का इंतज़ार करना होगा। ये स्पाइडर कौन है? कौन है वो? जहाँ तक मुझे पता है, स्पाइडर एक डीन नाम का फिलिपिनो स्टूडेंट है, जो एक खास रेडियो एक्टिव मकड़ी के काटने से स्पाइडर जैसा खतरा बन गया था। रोनिन, फिट्स और इनके दोस्त उसकी बुलिंग करते थे। शायद इसीलिए वह इनकी जान का दुश्मन बन गया है। अगर ये सच है तो वह किसी और की नहीं, बल्कि आपकी जान का दुश्मन बन गया है ध्रुव। अपनी जान का दुश्मन बन गया है ध्रुव, क्योंकि अब मैं उसे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। नहीं, रुके ताऊजी, स्पाइडर से टक्कर लेना इतना आसान नहीं है। अब वह हर उस शख्स का सुपर हीरो बन चुका है जो या तो गलत काम करते हैं या करना चाहते हैं, और ऐसे लोगों की तादाद कम नहीं है। अब चाहे पूरी दुनिया उसके साथ हो जाए, पर फिट्स का हत्यारा मेरे हाथों से अब बचेगा नहीं। पर आप उसको ढूंढेंगे कैसे और उसे पहचानेंगे कैसे? मेरा हेलीकॉप्टर अभी भी कैम्ब्रिज के चक्कर काट रहा है। वह ढूंढेगा स्पाइडर को या स्पाइडर जैसी किसी भी चीज़ को। उफ, मैं रोनिन को छोड़कर ताऊजी के पीछे नहीं जा सकता, क्योंकि मुझे पूरा यकीन है कि स्पाइडर अपने अधूरे काम को पूरा करने के लिए यहाँ ज़रूर आएगा। स्पाइडर, क्यों मारना चाहते हो तुम रोनिन को? तुम तो सुपर हीरो बनना चाहते थे ना डीन, फिर विलेन जैसा काम क्यों कर रहे हो? ये जानकर क्या करेगा ध्रुव, क्योंकि तू यहाँ से जिंदा वापस तो जाएगा नहीं। पहले मैं तुझे मारूंगा, फिर रोनिन को। मुझसे पहले तुम्हारी जान खतरे में है डीन, क्योंकि तुमको शायद पता नहीं है कि तुम्हारा शरीर एक न्यूक्लियर रिएक्टर बन चुका है। तुम किसी भी समय बम की तरह फट सकते हो। ये तू क्या बकवास कर रहा है? यह बकवास नहीं, सच्चाई है, और तुम चाहो तो इसकी जांच अभी और इसी हॉस्पिटल में हो सकती है। पता नहीं ये ध्रुव की बात का असर था या गोलियों की उस बौछार का, पर उसके तेवर अब हमलावर नहीं रहे थे। धाएं। शायद इसीलिए वह रघुनाथ जैसे मामूली हमलावर को देखकर भी चौंक उठाता। ठहर, आज तो जिंदा नहीं बचेगा। और वह सिर्फ चौंका ही नहीं था, भाग भी खड़ा हुआ था। तू बचकर कहाँ जाएगा? रुक। ठहरिए ताऊजी, इस पर गोलियों का कोई खास असर नहीं होगा। तुम उसके पीछे क्यों नहीं जाते? आखिर वह फिट्स का कातिल है। जाऊंगा ताऊजी, जरूर जाऊंगा, पर रोनिन के लिए सिक्योरिटी आ जाने के बाद, वरना रोनिन जान से हाथ धोएगा और हम एक महत्वपूर्ण गवाह से। बस मुझको ये समझ में नहीं आ रहा है कि स्पाइडर भागा क्यों और इतना खतरा उठाकर वह रोनिन को मारने क्यों आया। क्या डीन बुलिंग के कारण रोनिन या फिट्स से इतना ज़्यादा चिढ़ गया है?
ओह, किसी का फ़ोन आ रहा है। श्वेता, श्वेता तू कहाँ पर है? सुनो भैया, आज डीन यानी स्पाइडर कॉलेज की माइक्रोबायोलॉजी लैब में तोड़ फोड़ मचा कर गया है। वह ज़रूर कुछ ढूंढ रहा था, इसलिए मैं स्पाइडर उर्फ डीन को खोजने निकली हूँ भैया। चूँकि वह लॉकअप से भागने के बाद सीधे यहीं पर आया था, इसलिए यह जानना ज़रूरी है कि वह ढूंढ क्या रहा था। मैंने एक ब्लड हाउंड किराए पर लिया है और उसको डीन के कपड़े दस बार सुंघा दिए हैं। नहीं नहीं, कुत्ता बेहोश नहीं हुआ और यह मुझको वहीं पर ले आया है जहां पर डीन अपना गुप्त प्रयोग कर रहा था। मुझे पूरा यकीन है कि मैं डीन को ढूंढ लूँगी। तुमने डीन को ढूंढ लिया है श्वेता, अब क्या करोगी? ये तो मैंने सोचा ही नहीं। भागो मत श्वेता, मैं तुमको मारूंगा नहीं। अरे मैं तो तुमको प्रपोज करने वाला हूँ, लेकिन उसके लिए हमें कुछ तो समानताएं होनी चाहिए। होनी चाहिए ना? आ, मुझे पता था तुम ऐसा ज़रूर कुछ करोगे। तुमने मुझे डंक मारा। आ, श्वेता मुसीबत में है। ताऊ जी, आप पुलिस के आने तक यहीं रुकिएगा, स्पाइडर का कोई भरोसा नहीं है। अब छुपने का कोई फ़ायदा नहीं है श्वेता, बाहर आओ। आओ, नहीं आओगी तो स्पाइडर अंदर आएगा। हाय, will you marry me Shweta? अगली कड़ी W W W world wide web. चलिए दोस्तों, इस कॉमिक्स में इतना ही। ये रोमांचक कॉमिक्स की कहानी जारी है अगले भाग वर्ल्ड वाइड वेब में भी। मिलते हैं उसी कॉमिक्स में, तब तक के लिए धन्यवाद। पूरी दुनिया पर फैला स्पाइडर का जाल, क्या छीन भीन कर पाएगा ध्रुव इसे, या स्पाइडर सिद्ध होगा ध्रुव का काल? World wide web W W W पर जाल में छुपा है एक और जाल, और Raj Comics का यह समापन विशेषांक सुना रहा है इस क्लाइमैक्स का आंखों देखा हाल। मकड़ जाल।